नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मुबाइल न्यूस चैनल मेट्टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से जुएस्टी पर बीजेपी संसदियर दल की बैठक पीम और गुह मंत्री हुए शामिल बुदवार को संसद में पेश होगा जुएस्टी बिल कॉंग्रिस की समर्थन क्यों नी रहुल गांधी का पीम मोदी पर निश्वाना कहा गुजरात के हालात के लिए मोदी का शासिंद मिदार आनंदी बैंड बनी बली का बकरा स्यम आनंदी बैंड ने की है इस्तिफे की पेशकर साक सम्मेलन के लिए बुदवार को इस्लाम अबाद जोएंगे राजनाथ सिंग पाक सरकार राजनाथ को देगी राष्ट्रपतिस्तर की सुरक्षा भारत पाक में नहीं होगी दिपक्षिबाची टीडीपी ने दी अन्दी ये चोने की धम की आंदर प्रदेश के लिए विशेश राज्य के दर्जे की कर रही मां पार्टी ने संसद के घहराफ का दिया अल्टिमेटम और टोपिंग आरोपों से बरी होने के बाद नर सिंग ने पीम मोदी से की मुलाकार पीम ने रियो उलम्पिक के लिए दी शुपकाम नाए युनाइटेट विश्व कुष्टी से इजाज़त का इंतजार संसद में मंगलवार को बीजेपी संसदी अदल की बैठक हुई इस में प्रधान मंति नरेंद्र मोदी और ग्रिह मंत्री राजनाथ सेंग भी शामिल हुए प्राप्त जानकारी के अनुसार बैठक में जेटली ने सांसदों को जुएस्टे बल पर जानकारी दी है बैठक के बाद संसदीय मामलों के मंतरी अनंत कुमान ने कहा कि हम राज्यसभा में गुड्स एंड सर्विस्स टैक्स बिल ला रहे हैं इस अमन्द में सभी पाथियों के साथ बात हो चुकी है आपको बता दे कि जुएस्टे बिल बुदवार को राज्यसभा में पेश किया जाएगा खबर है कि इस बिल के समर्थन में कॉंग्रेस भी आ सकती है हाला कि कॉंग्रेस की और से इसका एलान नहीं किया गया है सरकार मंगलवार को ही बिल पेश करने का मन बना रही थी लेकिन सोनिया गांधी की बनारस में रैली के कारण कॉंग्रेस के कहने पर सरकार ने बिल को एक दिन बाद पेश करने का निर्ने लिया कश्मीर मुद्दे और भारतिय ग्रिहमंत्री राजनाज सिंग के दोरे के विरोध में आतंकी सरगना हाफिस साइद के प्रदर्शन की चेतावनी को पाकिस्तान की नवाज शरीफ सरकार ने गंभीरता से लिया है नवाज सरकार ने सारकवैठक में शामिल होने के लिए दो दिवस्य यात्रा पर इसलामबाद आ रहे राजनाज सिंग को राश्टरपती स्तर की सुरक्षा देने का निर्ने लिया है राश्टरपती स्तर की सुरक्षा का मतलब ये है कि राजनाज सिंग की सुरक्षा में पाकिस्तान के उच्छ सुरक्षा दस्ते के कमांडों समेथ लगभग 200 जवान तैनात रहेंगे बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ की अध्यक्षता में सुरक्षा के मद्दे नजर हुई एक एहम बैठक में ये निर्ने लिया गया सावान्य तोर पर ग्रहमंत्री के दोरे के समय उनको मंत्री स्तर की सुरक्षा मिलती है लेकिन सईद की सिर्तावनी के बाद साउद ब्लॉक में पाकिस्तान ग्रहमंत्राले सिसुरक्षा का मामला उठाया था राष्टे दोपिंग और रोधी एजनसी नाडा ने पहलवार नर्सिंग यादफ को दोपिंग के आरोपों से बरी कर दिया है नर्सिंग ने मंगलवार को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी से मुलाकात की प्रधान मंत्री ने उन्हें रियो अलंपिक के लिए शुप काम नाई दी है हाला कि नर्सिंग डोपिंग के आरोपों से बरी हो गए हैं लेकिन वे आलम्पिक में भाग ले पाएंगे या नहीं इस पर अभी संशे बरकरार है। इसी संशे के बीच नर्सिंग को अभ्यास भी करना है क्योंकि क्लीन चित के बाद उन्हें ही भारतिय कुष्टी संग रियो भेजना चाहेगा। ऐसे में नर्सिंग के पास बहुत कम समय हैं। उनका पहला मुकाबला 19 अगस्त को है। पहले इसे मंगलवार सुबा 10 वजे मुंबई पहुचना था। लेकिन रास्ते में बारुष के चलते गुजरात के वाफी के पास इसकी रफतार कम करनी पड़ी। इसके चलते लगभग डेड़ घंटे देरी से पहुचने की खबर है। स्पेन की कमपनी टेलगो के डिपो वाली इस ट्रेन का दिल्ली से मुंबई के बीच ट्राइल सोंबा शाम से शुरू हो गया है। शाम साथ बजकर 55 मिनिट पर ट्रेन नई दिल्ली से मुंबई सेंट्रल के बीच रवाना हुई। टेलगो ट्रेन का ये तीसरा और अंतिम चरन का ट्राइल है। इस रूट पर इसकी रफतार अधिकता में 130 किलोमीटर प्रती घंटा रखी गई है। वदवार यानी तीन अगस्त को मुंबई सेंट्रल से नई दिल्ली के लिए इसका ट्राइल किया जाएगा। रेलवे अधिकारियों का मानना है कि इस ट्रेन के जरिये मुंबई से दिल्ली के सफर में 4 घंटे की कटोती की जा सकेगी। गुजरात की सीएम आनंदी बेन पटेल के इस्तिफ़े के अलान के साथ ही विरोधियों ने बीजेपी और पीएम मोधी को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। कंग्रेस अपाध्य अक्षराहुल गांधी ने ट्विट कर पीएम मोधी पर हमला बोला। राहुल ने गुजरात के हालात के लिए पीएम मोधी को जिम्मधा ठेहराया जबकि आनंदी बेन को बली का बकरा बताया। राहुल ने ट्विट कर कहा कि गुजरात के हालात के लिए आनंदी बेन के दो साल नहीं बलकि मोधी जी के 13 साल जिम्मधार है। बली का बकरा बीजेपी को नहीं बचा सकता आनंदी बैन ने फेस्बुक पर एक पोस्ट के जरीय कहा है कि वो मुख्यमंत्रिपद की जिम्मधारी से हटना चाहती है गुजरात कॉंग्रेस नेता श्रंकर सेंगवागेला ने कहा कि अगर वो इस्तिफा देना चाहती थी तो उन्हें एक महीने पहले बताना चाहिए था गुजरात ने बीजे भी बेनकाब हो गई है ये सहनु भूती प्राप्त करने के लिए ड्रामा है और ये लोगों का ध्यान भष्टचार से हटाने के लिए किया गया है राज्ये में कोई कानुन वेवस्था नहीं है गुजरात की पहली महीला सीम आनंदी बेन पतेल के इस्तिफ़े देने की पेशकर्श के साथ ही चर्चा शुरू हो गई कि अब राज्ये का नया मुख्यमंतरी कौन बनेगा पिछले दिनों जिस तरह अनंदी बेन को सीम पत से हटाये जाने की खबरों ने जोर पकड़ा था तब ही ये तैह हो गया कि अनंदी बेन के नितित्व में 2017 के विधान सबाचनाव नहीं लड़े जाएंगे ऐसी स्थिती में बड़ा सवाल ये ही है कि अनंदी बेन का उत्तर अधिकारी कौन होगा सियासी गलियारे में इस पद के दाविदार के लिए कुछ नामों पर चर्चा चल रही है सूतरों के मताबिक मुख्य मंत्री बनने के रेस में सबसे उपर गुजराद वीजेपी के अध्यक्ष विजे रुपानी का नाम लिया जा रहा है दरसल विजे रुपानी के लिए कहा जाता है कि संगठन में उनकी अच्छी पकड़ है वही दूसरा नाम नितिन पतेल का आ रहा है नितिन पतेल एक तो पातीदार समुदाएं से आते हैं साथ ही वो लंबे वक्त से सरकार में मंत्री बने हुए है विदेश मंत्री शश्मा स्वराज ने लोग सभा में कहा कि सौधी अरब में बेरोजगार हुए दस हजार भारतिय श्रमकों को स्वदेश वापस लाने के लिए सरकार सभी प्रयास कर रही है वो शिवीरों में उन्हें भोजन उपलब्द करा रही है उन्होंने ये भी कहा कि वापसी की प्रक्रिया शुरू करने के लिए विदेश राजमंत्री वीके सिंग आज सौधी अरब जाएंगे शुष्मस्वराज ने कहा मैं आपको अस्वस्थ करती हूँ कि सौधी अरब में बेरोजगार हुआ कोई भी श्रमिक भोजन के बिना नहीं रहेगा मैं घंडे घंडे स्थिती की निगरानी कर रही हूँ मैं संसद को ये बताते हुए संतोष महशूस कर रही हूँ कि सभी पांच शुवीरों में अगले दस दिनों के लिए राजशन वितरित कर दिया गया है हालक ये समस्या कास्थाई हल नहीं है हम अपनी श्रमकों को वहाँ नहीं छोड़ सकते हैं मैंने उनके विदेश विभाग और श्रम विभाग में संपर्ट किया है हमने वहाँ के विदेश विभाग से कहा है कि वे श्रमकों को सौधी अरब से वापस लाने के लिए हमको अधिकरित करें 22 जुलाई को बंगाल की खाड़ी के उपर से गायब हुए AN32 विमान का अभी तक कोई पता नहीं लग पाया है विमान के तलाश में जुते बचाव दल के मताबिक अधिकतर विमानों में पानी के नीचे होने पर उसका पता बताने वाला यंतर अंडर वाटर लोकेटर लगा होता है लेकिन ये यंतर इस विमान में नहीं लगा है जिसकी वज़ा से इसे खोजने में काफी मशक्कत करनी पड़ी है खोजबीन में लगे बचाव दल के मताबिक 39 अधिकारियों को ले जा रहे विमान एन 32 के बंगाल की खाड़ी में समा जाने की आशंका है जानकारी के मताबिक सेनी को वरक्षा सामगरी ले जाने के लिए उपियोग किये जाने वाले इस विमान में पानी के नीचे रहने पर पता लगाने वाला यंतर नहीं लगा था रक्षा सूतरों का कहना है कि विमान की तलाश में पंडूबी, जहाज और अन्य कई चीजे लगी हुई है बिहार के सीम नितिश कुमान ने शुराब बंदी पर अजीब औ गरी बयान दिया है नितिश कुमान ने सुमबार को विधान सभा में कहा कि बिहार में शुराब बंदी करने का मतलब बिढ़नी के च्छते में हाट डालना है इसमें कुछ भी हो सकता है, हाला कि उन्होंने कहा कि शुराब बंदी के मसले पर वो अडिग है किसी भी सूरत में बिहार को नशा मुक्त राज्य बना कर ही दम लेंगे नितिश कुमार को शराब माफियां की मजबूत लॉबी से एक कड़ी टक्कर मिल रही है उन्होंने कहा कि नए संशोधित कानून में कुछ और बाते जोड़ी गई है ताकि इस कानून को सक्त बनाया जो सके और शराब की तसकरी पर लगाम लग सके उन्होंने अपने इस मुहीन को समाथ सुधार की तरफ बढ़ता कदम बताया बुलन शहर गैंग रेप का पीड़ित परिवार शर्मंदिगी और लोकलाज के कारण खोड़ा स्थित घर छोड़ दिया पीड़िता किशोरी के पिता जो ओला क्याब चालक है उन्होंने बताया कि घटना के बाद जब यहां पहुंचे तो उनकी हिमत नहीं हुई कि वे घर जाएं घर जाकर वे अपने पडोसियों से आख कैसे मिलाएंगे इतना ही नहीं इस घटना के बाद जब अपने एक दोस के घर गए तो उनके दोस्त ने उन्हें वे उनके परिवार को अपने घर पर पनहा देने से साफिनकार कर दिया हाला कि मौजूदा समय में वे अपने एक जानने वाले के यहां ही रुक रहे हैं घटना से सहमी उनकी बेटी ने दो दिन से खान नहीं घाया उसकी हालत काफी गंभीर है वही पीडिता के पिता आरोपियों पर सक्त कारवाई ना होने पर पुलिस को खुदखुशी का अल्टिमेटम दिया है नौकर से अप्राकृतिक सेक्स करने के मामले में मध्य प्रदेश के पूर वित्तमंत्री राघव जी पर भोपाल कोच ने आरोप तैकर दिये हैं राघव जी पर धारा 377 और 506 के तहट मामला चलाने के आदेश दे गए हैं मामले में अगले सुनवाई 12 अगस्त को तैकी गई है राघव जी ने 2013 में अपने सरकारी आवास में रहने वाले यूबक के साथ अप्राकृतिक सेक्स किया था इस घचना की सीडी सामने आने के बाद प्रदेश की राजनीती में भुचा आला गया था सीडी सामने आने के बाद राघव जी को इस्तफा देना पड़ा था मामले के उजागर होने के बाद राघव जी के साथ शिवराज सरकार की भी खूब किरकिरी हुई थी यहां तक की मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान पर कारवाई में देरी को लेकर उंगलियां उठी थी बाद में शिवराज ने उन से इस्तिफा लेकर विवाद से किनारा कर लिया था जुसके बाद रागव जी की गिरफतारी को हेफिसा से हुई थी लुकेश राहुल के बाद अजिंग रहाने के शांदार श्रतक के दम पर 300 से ज्यादा की बड़त बनाने के बाद टीम इंडिया ने अपनी पहली पारी घोशित कर दी है तीसरे दिन के खेल होने से पहले उमेश व्यादव का विकेट गिरते ही लगातार बारिश के कारण मैच में बाधा पड़ गई और भारत ने अपनी पहली पारी नौ विकेट पर 500 रन पर घोशित कर दी टीम इंडिया को पहली पारी के अधार पर 304 रनों की बड़त विली है आज के खेल में रहाने ने भी शांदार शतक ठोक दिया उन्होंने चौके से ये शतक पूरा किया वे 108 रन बनाकर नाबाद रहे विंडीज की ओर से रोस्टिन चेस ने शांदार के इंदवाजी की और पांच में के जटक लिये देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी मारूती सुजुकी इंडिया ने अपनी कारों की कीमतों में इज़ाफा कर दिया है कंपनी ने बताया कि तुरंट प्रभाव से सभी मौडल की कीमतों में 20,000 रुपई की बड़ोत्री की गई है इससे पहले जुलाई महीने में कंपनी की कुल विक्री में 12.07 फिस्दी की बड़ोत्री हुई है कंपनी ने ज़ौरान 1,37,116 कारों की विक्री की जबकि पिछले साल इसी महीने में कुल 1,21,712 की विक्री हुई थी कंपनी ने बॉंबे स्टॉक एक्सचेंज में दाखिल रिपोर्ट में कहा कि जुलाई में कंपनी ने अब तक की सारवधिक घरेलू बिक्री की जो की कुल 1,25,778 एकाई की रही जो की पिछले साल के इसी महीने की कुल 1,10,405 एकाई के मुकाबले 13,9 फिस दी अधिक है खबरों के सफर में फलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरे हम आप तक पहुचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मुबाइल फोन के माधियम से तो आप जुर रहिए मेट्व टीवी से तब तक के लिए नमस्कार